नमस्कार इद्यार्थी मित्रों, केम छो, तमें अगाउना दोरण मां कुद्रती रेसावीशे परिचेर मेलवें। शु तमने याद छे? चल मित्रों, आपने याद करी लईए। आजे हुँ तमने केटलाग चित्र बताविश अने ते अंतर्गत थोड़ाग प्रश्ण पुछीश। आशानू चित्र छे? हामित्रों, आ हाथरु माल छे? आ हाथरु माल मां केवा प्रकार्ना रेसानो उप्योग थेलो जोवा मले छे? एकडम साच्यू, आ हाथरु माल मां सुत्राव रेसा, एटलेके कुद्रती रेसानो उप्योग थेलो जोवा मले छे? आ शानू चित्र छे, हाँ, आ स्वेटर छे, आ स्वेटर मा केवा प्रकार्ना रेशानो उप्योग थेलो जोवा मले छे, सबाश, आ स्वेटर मा उन कुद्रती रेशानो उप्योग थेलो जोवा मले छे, आ शानू चित्र छे, हाँ, आ साडी छे, आ साडी मा केवा प्रकार्ना अशाड़ी मा रेषम प्रकार ना कुदरती रेषा नो उप्योग ठैयलो जुवा मपड़े छे हाँ मित्रो आ माला छे आशू छे हाँ आ यू पिन ने जोडी ने बनावेली सांकल जीवी रचना छे आ बन्ने रचना मा तमने शु समांता जोवा मले छे विचारो जुये तो एकदम साचु मित्रो आ बन्ने रचना ए नाना ना एकमो ने जोडी ने बनावेली सांकल छे मित्रो, आ शंसलेशित रेसाव मां, आज प्रकारना ना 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 एकमो बनीने एक सांकल जीवी रचना दरावेचे हकीकत मां आ नाना एकमो एक प्रकारना राशाणिक पदारतो छे आवा गणा बधा एकमो जोड़ाईने एक विषाड पोलीमर नी रचना ठाई छे चला मित्रों, आज आपड़े पोलीमर विशे समझिये पोलीमर, पोलीमर शब्द एक ग्रीक बाशाना बे शब्दो पर्थी उत्री आवेओ छे प्रतम शब्द छे पोली औने बीजो शब्द छे मर पोली नो अर्थ थाई छे गणा, अथवा गणा बदा ज्यारे मर शब्द नो अर्थ थाई छे बाग अथवा एकमों पोलीमर शब्द नो अर्थ थशे गणा बदा भाग अथवा गणा बदा एकमों आम पोलीमर एक गणा बदा पुन्द्रावर्तित एकमों थी बनेलो होय छे पोलीमर एक कुद्रतमा पन जोवा मले छे जयम के कपास ए सेल्लोज तरीके ओड़खा तो पोलीमरत छे विद्यार्थी मित्रो अहीं तमें संसलेशित रेशाव विशे समझ केलवी आजी आपने संसलेशित रेशाव ना प्रकार विशे समझ मेडवी है रेयन तमें जानों छो के रेशम ना कीडा माथी रेशम ना रेशाव मेलवानी शोद सव प्रथम चीनमा थाई हती आ रेशमनु कापड खुबज मोगू हतु पन एनू पोत एटले के टेक्स्चर एस सवने खुबज आकर्षतु हतु त्यार बाद क्रुत्त्रीम रेशम बनावाना प्रहेतनों शरू थाया ओग्णिस्मी सदीना अंतमा वैग्णियानी कोई लाकडाना मावा पर रासाइनिक प्रक्रिया करीने रेशाव बनाव्या आ रेशाव ए रेयोन तरेके ओडखाया जोके रेयोन एक उद्रती स्रोत लाकडाना मावा माथी मले छे परन्तु त्याना पर रासाइनिक प्रक्रिया थवा थी ते मानव सर्जीत रेशाज गणाई छे रेयोन ने गणाबदा रंगोती रंगी शकाई छे रेयोनना रेसाने कपासना रेसात साथे वणीने चादरो अने उन्नना रेसा साथे वणीने चट्टाईयो पन बनावामा आवे छे विद्यार्थी मित्रो अई आपने रेयोन एटलेके क्रुत्रीम रेस्वम विशेस समझ मेलवी हवे आपने नायलोन विशेज समझ मिलविए नायलोन नायलोन ए मानव सर्जीत रेसा छे नायलोनने कोईज प्रकारना कुद्रती काचा मालना उप्योग वगर ज इस्वीचन ओग्णी सो एकत रिसमा बनावामा आवियो हतु त्याने कोल्सो पाणी औने हवा माथी बनावामा आवियो छे आ नायलोन अज सव प्रथम सम्पूण संसलेशित रेसा तरीके ओलखवामा आवे छे आ रेसा मजबूत तितिस्तापक औने वजन माँ खुबज हलका छे ते चमकदार तता सरल ताती दोई शकाई तेवा होई छे ते कापड बनावा माटे खुबज प्रचलीच छे आ नायलोन ना रेसा माथी गणी बदी चेज वस्तूओ बने छे जे आपनी आजुबाजु पन उपलब्द होई छे जेम के मोजा, दोरडा, तम्बू, टूथ ब्रश, कारना सिट बेल्ट, स्लिपिंग बैग, पड़दा वगेरे नायलोन पेराशूट तथा पर्वता रोहन माटे ना दोरडा बनाव माटे खुबज उप्योगी छे आ नायलोननों तात्णो, एटलेके नायलोननों रेसो, एस तिलना वाइर करता पण मजबूत होई छे मित्रो, हवे तमारा मनमा प्रश्न उदबवे, ए स्वाबावी कच्छे कियो रेसो सवथी मजबूत होई छे तो चालो मित्रो आज आपने आज प्रश्ण संदर्बे एक प्रवुर्ती करिए और वदारे समझ मिलविए आ प्रवुर्ती करवा माटे स्टेंड, क्लेंप, बोस हेड, सुत्तर नो दोरो, एटले के कापास नो दोरो, उनुनो दोरो, रेशम नो दोरो, नाइलन नो दोरो, प्लास्टिक नो डबो, अने लखोटियो तया राखी शुँ सव प्रतम एक लोखननों स्टेंड, आ प्रमाने गोठवी शुँ, हवे प्लास्टिक ना डबानी चारे बाजुए, आ प्रमाने दोरी बांदी शुँ, हवे आ सुत्तर नो दोरो लई शु, हवे आ सुत्तर ना दोरा माथी 10 सेंटिमीटर लांबो दोरो कापी शु, अहीं आ प्रमाने स्थेन पर गोठ वीशु। हवे आ पल्लामा लखोटियों मुखी शु। अने गणी शु। ज्यां सुदी दोरो तुटी न जाये त्यां सुदी लखोटियों मुखता जै शु। एक, बे, त्रण, चार, पांच, छो, साथ, आट, केटी लखोटियों थाई मित्रों। हा, आट लखोटियों मा आ सुद्तर न दोरो तुटी जाये छे। हवे आ लखोटियों नी नोज आपडे कोस्ट्रक मा करीशु। कपास एटले के सुद्तर ना दोराने तुटवा माटे आट लखोटियों ना वज़ननी जरूर पडी। हवे आपने 10 सेंटिमीटर लांबो उनुनों दोरो लाईशु। मित्रों अई आपने एक वातनु खास द्यान राखीशु। के आ दोरानी लंबाई एद दरेक वक्ते सर्खीज होवी जोईए। हवे आ पल्लामा लखोटियों नाखीशु। अने गणीशु। मित्रीशु। मित्रीश। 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 42, 43, 44, 45 मित्रो आ उन्नों दोरो एक केटली लखोटियाना वजन थी तूटियो हाँ आ उन्नों दोरो एक 45 लखोटियोना वजन थी तूटियो आ लखोटियोनी संख्यानी नोज आपड़े कोस्टक मां करीश्यू आ उन्ना दोराने तूटवा माटे 45 लखोटियोना वजन नी जरूर पड़े छे हवे आपने 10 सेंटिमीटर लांबो रेशम नो दोरो लईश्यू हवे आ रेशम ना दोराने स्टेंड पर आ प्रमाणे लगावी श्यू आने लखोटियों मुखी श्यू एक बे त्रण च्यार पांच छो साथ आठ नव दस अगियार बार तेर चाओद पंदर सोड सत्तर अढ़ार ओगनीश वीज एकवीश 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 46, 46, 47, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 50, 51, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 49, 61, 62, 63, 64, 64, 65, 66, 66, 67, 69, 70, 41, 42, 33, 34, 44 हा मीत्रो अहीं आ रेशमना दोराने तुटवा माटे चुँओ तेर लखोटियो जिटलू वजन जुईये छे हवे आपने 10 सेंटिमेटर लांबा नायलोन ना दोरानों उप्योग करीशुँँओ आवे लखोटियों मुखी शू अने गणी शू एक बे त्रण च्यार पांच छ साथ आट नव दस वीज चालिस परचास सितिर नेव नववणू सो एकसो छो एकसो साथ एकसो आट एकसो नव एकसो दस एकसो अग्यार हा मित्रो अहीं आपड़े जोयो के आ नायलोनना दोराने तुटवा माटे एकसो अग्यार लखोटियोंनु वजन जरूरी छे हावे आ लखोटियोंनी संख्यानी नवद आपणे कोस्टक मा करीशू आ नायलोन ना दोराने तुटवा माटे 119 लखोटियोना वजननी जरू पड़े छे मित्रो हावे आ कोस्टक नू अवलोकन करो कयो दोरो सवती वदू लखोटियोना वजन थी तूटियो 27 मित्रो आ नायलोन नों दोरो ए सवती वदू 119 लखोटियो ना वजन्थी तूटियो कईो दोरो सवती ओची लखोटियो ना वजन्थी तूटियो एकडम साचु आ कपास एडले के सुत्राव दोरो ए 8 लखोटियो ना वजन्थी तूटियो विद्यार्थी मित्रों शू तमे मने कही शको के आमाती सवत्ती मजबुत दोरो कईयो छे साब बाश मित्रों आ दोराओ पईकी सवत्ती मजबुत दोरो ए नायलोननों दोरो छे इद्यार्थी मित्रों अहीं आपने जोयू के नायलोन नों दोरो ए सवती वदू मजबुच छे। आजी आपने सू सीख्या ए फरीती एकोगा दियाद करे लेए। हाँ, आजी आपने सांसलीशीत रेशाव ना परकार पई कि रेयोन, नायलोन अने कयो रेशो मजबुच छे। ए संदर्बे आप्रवूर्ती पन करी। मित्रो, आ प्रवूर्ती तमें गरे करी, तेनी नोध तमारी नोध पुथीमा करशो। मने आशाचे के आजी आपने खुबज मज़ाविये शे आभार। नमस्कार, बाल दोस्तो, आजे आपने आपना देशनी आजादी माटे पोताना प्राण नियुचावर करनार एवा क्रांती कारियों 22 विशे वात करवाना छिये। आपना देशनी आजादी कुब महमोली छे। अने ये आजादी ये पावा माटे आपना देशना अने एक क्रांती कारियों सहीद थेया आता। आ क्रांती कारियो कोई शांती ना मार्गे तो कोई क्रांती ना मार्गे आजादी नी चल्वल मा पोता नू योगदा नाय पिवतु। आजे आपने शांती ना मार्गे ने परंतु क्रांती ना मार्गे जहमने भरत देशनी आजादी माटे पोता ना प्राण नियोचावर केराशे एवा गुलाम भारत ना एक लोता आजाद एवा चंदरसेकर आजाद विशे महेती मेल वीशू। चंदरसेकर आजाद नो जन्म तेविश जुलाई उगनिशो चना रोज उत्तर प्रदेश राज्जना उन्नाव जिल्लाना बदरडा गम्मा थयो हतो। तेमना पितानू नाम पंडित सिताराम तिवारी हतु और तेमनी मातानू नाम जगरानी देवी हतु। बालपण मा आज तेवो खुब दड्य मनो बोलवाला और खुब हंश्यार और चंचल हता। पहलवान बाजी मा और तिरंदाद नो पंटिमने खुब शोक हतो। पंडित सिताराम तिवारी चंदर शेकर आजाद ना शिक्षन माटे तेमने ए समयनी प्रक्ष्यात विश्व विद्याले कासी मा संस्कुरूत ना अभ्यास माटे मुके आवे छे। हवे आ समय कासी विद्याले संस्कुरूत नो अध्यननु केंद्र जुने परन्तु क्रांतियनु पने खुब महत्वनु केंद्र हतो। परन्तु चंदर शेकर आजाद ने शिक्षल माई किया रशा जतो। एमने तो आ देशनी आजादीना रंगे रंगायाला हता। अने तेमनी बाला टोलकी आ देशनी आजादीनी चर्चाव करती हैती। आ समय दरिम्यान आपने चंदर शेकर आजाद चंदर शेकर माथे आजाद केवरीतना ओलखाया एनी ए घटनानी वात करीशू। चवद वरस्नी उम्मरे चंदर शेकर आजाद घर छोडी ने मुंबै तरफ प्रियान करेशे। अने तेवो आजादीनी लड़तनी पत्रिकाव न्यूजपेपर वांचेशे। आजाद शेकर आजाद का जन 23 जुलाई 1906 को हुआ था। उनका वास्तविक नाम चंदर शेकर तेवारी था। चंदर शेकर आजाद का प्रारंबिक जीवन आदिवासी बाहुल्य शेत्र में इस्तित भाबरा गाउं में बीता। चंदर शेकर आजाद मातर 17 वर्ष के आयू में क्रांतिकारी दल हिंदुस्तानी रिपब्लिकन एसोसियेशन में समलित हो गए। उन्होंने दल में प्रभावी भूमिका निभाई। चंदर शेकर आजाद ने प्रसित काकोरी कांड में सक्रिय भाग लिया। सांडर्स वर्ष सेंट्रल असेंबली में भगत सिंग दौरा बम फेकना वाइसरोय की ट्रेन बम से उड़ाने की चेश्टा सबके नेता वही थे। 1921 में जब महात्मा गांधी ने आसायोग अंदोलन प्रारम किया तो उन्होंने उसमें सक्रिय योगदान दिया। चंद्र शेकर अजाद के ही सफलने तृत्व में भगत सिंग और बटू केश्वर दत ने 8 अपरेल 1929 को दिल्ली की केंद्रिय असेंबली में बम विस्पोर्ट किया। चंद्र शेकर अजाद अपने साथ हमेशा एक माउजर रखते थे। यह पिस्टल आज भी इलाहबाद के म्यूजियम में रखी हुई है। चंद्र शेकर अजाद ने अंग्रेजों के हाथों ना मरने की कसम खाई थी। और इसे निभाया भी। कासी विस्ट्यों विद्यालई मां संस्कृतना अभियास्त दहीर में हमें है। अपन्रेज अन्ग्रेज पोलीष और जाओमा जुद्यीयरत हैं। कारण के ते बधात चंद्र शेकर करता उम्परमां मोट心 हाथा। ज्यारे चंद्र सेकर उमर मा नाना हो थी, तेमने 15 कोर्णा नी स्वजाकरी तेमने छोडी मुकवानी वात करो मा आवे छे, और तेमनी पासे माफी मंगाव मा आवे छे, परन्तु जो माफी मांगे तो ये चंद्र सेकर आजाज चाना, एकले तेओ नहीं दिश नी माफी मांग परन्तु जो माफी मांगे तो ये चंद्र सेकर जवाब आपे छे, मारा पितानु नाम स्वधिनता छे, तेर बाद नहीं दिश आगल प्रश्ण पुछे चे तारू घर के आवे लूँ चे, तेरे चंद्र सेकर कहे छे, कि जहल खानू ये मारू घर चे, आम चंद्र सेकर ना जवाबो शाम्बली तियां उपसी सव अंग्रेजों च्वाकी गया आता एटलूज ने अंग्रेज नियह दीश पोतेपन को गुष्य थे गया होतो अने बाल चंदरशेकर ना जवाबो शाम्बली तेने पंदर कुरडा मारवनी सजया संबलावेशे पन आ बाल चंदरशेकर क कि घळल मा ती भाहर निकील तियाना इसली सब्सक्राना नियम मुझभ त्यने त्रहुन रखम ममेभा बाल चंदरशेकर नियुक्त नियुक्वली तेसली त्रह मारि तेसली बाहर निकीली जली जया से आ बड्स चंदर शेकर आजाद तरीके ओलखा वाला गयां। चंदर शेकर मर्ता दमशुदी आजाद रहे आता। चंदर शेकर आजाद तरीके ओलखा वाला गयां। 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 लाला लजबतर राय उगणिशोने 28 मा सामेन कमिशन विरोध करता अंग्रेज पोलिस नी लाटी माथामा वागी हैती। अने तेवो थोड़ा समय पची अवसान पाइमिया आता। आ शमग्र घटना माटे एक अंग्रे जधिकारी स्वांडर्शन ने जवाबदार गणवामा आवे आता। अने आ लाला लजबतर राय नी हत्यानों बदलो लेवा माटे चंद्रशेकर आजात भगत्सी बटोकेश्वर्दत यम अनेक क्रांतिकारियों साथे मलीन एक आयोजन करियों अने आयोजन मुझब समयान तरे तेवो लाला लजबतर राय ना हत्यानों बदलो स्वांडर्शन नी हत्या करीने लेईज। म चंद्रशेकर भगत्सी बटोकेश्वर्दत साथे मली अने दिल्लीली नी केंद्रे धाराशववामा जे बहुम फेगों माहतो तेवों आयोजन करे शे अने नकी थहेली तारिक मुझब दिल्ली नी केंजर धाराशबा मा भगत्सी अने बटुकेश्वर दत्वारा बोम फेकी बहरी थहेली अंग्रेजोनाय संभलावा माटे आखु आयोजन करोमा आवेलुएशे त्यारे आजे बोम फेकोमा आवे होतो ए चंद्रशेकर आजाद नी फ्यक्टरिमा बनावेलुएलो हतो आम चंद्रशेकर आजाद क्रांतिकारी प्रवुतियोना खुब भणिता क्रांतिकारी हता बाल दोस्तो तमारी आ चंदर सेखर नी खुबज प्रक्षियात आ तस्वी नो रस्प्रद इतियास जानूँशे ने तो चालावु तम ने तेनो इतियास जनावुशु। चंदर सेखर आजाद ने फोटो पड़ावनों कैरे श्वख नतो। इटला माटे के तेमने खबर रती के जो तेमनो फोटो कैरे अंग्रे अधिकरियोना हाथ मा आईवी जेशे तो आ देशनी आजादीनो कारिय अधुरू रही जेशे परन्तु एक दियोस तेओ फोताना मित् रुद्र नाराणसीने मलवा जासी जाये शे तेओ मित्रने मली अपड़ा देशनी आजादीना आयोजननी रुप्रेकात एयर करता होई शे आ समय एक वार चंदर सेकर आजाद नाहे पोते बाहर निकलता होई शे जारे चंदर सेकर पोतानी मुच्छो उपर ताव देता परन्तु तेमना दोस्त रुद्र नाराणसी पन जानता हाता कि क्यां चंदर सेकर नाराज चे कारण कि जो आ तस्वीर क्यारे अंग्रेज पोलिशना आत्मा आईवी जाये तो आपने देशनी आजादीनू कारिया अधूरू रही जाये इतला माटे रुद्र नाराणसी आ तस्वीर ने क्यारे जाहर करता न थी परन्तु जारे चंदर सेकर आजाद उग्णिशो ने एकत्रिसमा शहीद थाये चे त्यारे तेमनी आ तस्वीर तेमना मित्र रुद्र नाराणसी जाहर करे चे त्यार थी चंदर सेकर आजाद नी मुझे ताव देती तस्वीर खुब प्रख्यात बनी जाये छे चंद्रसेकर नी ए रिवल्वर जे हम्मेशा तेमनी साथे राखता आधा ते आजे पन अल्लाबाद मुझ्यम मा राखेली छे 27 मी फेबरुवारी 1931 मा दिवसिये चंद्रसेकर आजाद पोताना साथी मित्र शुकदेव साथे रहलाबाद ना आल्फेल्ड बागनी अंदर बेसीने अपना देशनी आजादीनी आयोजननी चर्चाकरी रहया होई छे त्यारे कोईनी पूर्वा सुचनाथी अंग्रेज पोलीस त्यां आवी चड़े छे औने अंधादून गोलियोनु फाइरिंग चालू करी देई छे आ सबय चंदर शिकर आजाद निडरता थी अंग्रेज पोलीस नों सामनों करे छे अने शुक देव ने पोता न जीवु बचाईवी त्यां थी भगाडी मूके छे खुबज अंग्रेज पोलिशों नो सामनो करता करता तेवो थाकी जाये छे छेल्ले जारे तेमनी पिस्तोल मां मात्र एककज गोली बचे छे त्यारे तेवो विचारे छे कि जो हुँ आ एक गोली पन अंग्रेज उपर चलाई देश तो हुँ जीवतो पकडे जेश अने मारी प्रतिगिना पूर्ण नही थाये येटला माटे चंध्र सेकर आजाद छेल्ले गोली स्वयम souvent फोताना कपाल मा फोड़ी देचे अने पोते सहीदि वरी लेशे आमात्र 24 वुरस नी उमर मा चंद्रसिकर आजात आजाद परी Says चंद्रमनों नाम आजे चंद्रसिकर आजाद भाग राफभा मायू जे त्यों भरती आजातीना उधार्य करता state approved आवा क्रांतिकारी चंद्रसिकर आजाद अनेक पेडियो सुधी आपने प्रेणा पुरी पाड़ता रेशे अने छेले जब कोई पूछे मेरे बारे में तो मेरी पेचान लिख देना उठाना कमांडो ड्रेगर और चाती पे हिंदुस्तान लिख देना जब कोई पूछे कौन संथा फालग तो भगत्ची और क्रांतिकारी चेला और इंकलाब का गुलाम लिख देना ऊर बचा होग होग मेरा तो उसे निकालना ओर भेकना जमीपे और मातुच्च्य सलाम लिख देना यवी अपर जब कोई अपने थोजिश्तान दावियों आजप्शाजू अश्तंस सत झाल झाल